हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है दोस्तों। फिर से आप लोगों ने कमाल धमाल वीडियो लेके आए। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं trigonometric आइडेंटिटी को कैसे इजीली आप याद रख पाओगे। सिर्फ एक आइडेंटिटी याद रखना है और बाकी के नाइन आइडेंटिटी अपने आप हो जाएंगे दोस्तों। तो इस वीडियो के अंदर जरूर देखिएगा दोस्तों हर चीज सीखने के लिए। और दोस्तों कहना चाहूंगा, अगर ये वीडियो से कुछ सीखते हो तो वीडियो को लाइक करके एक अच्छा सा कमेंट कर देना और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, जिससे हर एक लोग कुछ नए नए चीज सीख सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले दोस्तों आप देखोगे आपके स्क्रीन पे दिया हुआ है नाइन आइडेंटिटी, इसे कैसे याद रख पाएंगे? बहुत ही डिफिकल्ट है, लेकिन दोस्तों ट्रिक सीख जाओगे अगर तो ये जो नाइन आइडेंटिटी आपके सामने दिया है चुटकियों में लिख दोगे आप, चुटकियों में, रट्टाफिकेशन की कोई जरूरत नहीं है। आइए आपको बताता हूं। सबसे पहले दोस्तों आपको जो कहा मैंने कि एक आइडेंटिटी आपको याद करना है, कौन सा? देखिए ये वाला, सबसे पहले वाला, इसे आप याद कर लीजिए, sine square theta plus cos square theta equal to one, ये आपको याद करना है। तो मैंने यहां पर लिख देता हूं यहां पर कि sine square theta plus cos square theta equal to one, ये मैंने लिख दिया मैंने। अब दोस्तों देखिए sine square theta plus cos square theta इस तरफ है और वन उस तरफ है, तो sine square theta cos square theta से बोलता है कि इक्वल टू के तो बाहर जा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूं, यहां पर लिख देता हूं मैं साइन स्क्वायर थीटा। अब साइन स्क्वायर थीटा ने कॉस स्क्वायर थीटा को कहा, ठीक है, तो ये उधर जाएगा तो प्लस जो है वो माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहां पर लिखूंगा दोस्तों वन माइनस यहां पर कॉस स्क्वायर थीटा हो गया। अब क्या है दोस्तों, साइन स्क्वायर ने कहा था, अब क्या है कॉस स्क्वायर कह रहा है कि तू उस तरफ जा, तो यहां पर दोस्तों कॉस स्क्वायर थीटा रह गया और साइन स्क्वायर थीटा उस तरफ चला गया, तो यहां पर one minus sine square theta हो गया। देखिए आपके सामने तीन आइडेंटिटी रेडी हो गया। अब बाकी के छह आइडेंटिटी कैसे होंगे आइए आपको बताता हूं। देखिए जैसे कि मैंने कहा था एक आइडेंटिटी आपको याद करना है ये वाला, तो मैं यहां पर लिख देता हूं। अब क्या करोगे, देखिए साइन स्क्वायर थीटा सबसे पहले दिया है, तो एक काम कीजिए सबके नीचे आप इसे कॉपी कर दीजिए, सबके नीचे साइन स्क्वायर थीटा, इसके नीचे भी साइन स्क्वायर थीटा। लिखने के बाद क्या करोगे दोस्तों, सिंप्लीफाई करोगे। सिंप्लीफाई कैसे करेंगे आइए आपको बताता हूं। देखिए ये और ये कैंसिल हो गया तो बचेगा कितना, वन, तो यहां पर वन लिख दिया। उसके बाद दोस्तों cos square theta upon sine square theta दिया है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है कॉट होता है, तो यहां पर लिखेंगे हम लोग कॉट स्क्वायर थीटा। उसके बाद दोस्तों one upon sine square theta दिया है, तो उसका फॉर्मूला क्या होगा दोस्तों, उसका फॉर्मूला होगा कॉसेक, तो यहां पर लिखेंगे हम लोग कॉसेक स्क्वायर थीटा, ये लिख दिया हमने। अब दोस्तों इसी को मैं यहां पर कॉपी कर लेता हूं, वन प्लस यहां पर cot square theta equal to cosec square theta, ये लिख दिया मैंने। अब देखिए वन यहां पर रहेगा, कॉट स्क्वायर थीटा उस तरफ जाएगा अगर, तो क्या होगा दोस्तों, माइनस हो जाएगा। तो यहां पर इक्वल टू रखता हूं और यहां पर cosec square theta minus cot square theta लिख दिया मैंने।
अब दोस्तों यहां पर वन था पहले, अब क्या होगा, कॉट स्क्वायर थीटा रहेगा, वन जो है उस तरफ चला जाएगा। तो यहां पर रखता हूं मैं कॉट स्क्वायर थीटा को, और यहां पर दोस्तों यहां पर कॉसेक है, यहां पर लिख दिया, और ये वन जो है प्लस उस तरफ जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो यहां पर माइनस वन। देखिए आपके सामने टोटल छह आइडेंटिटी मैंने लिख दिया, मैंने बहुत ही इजी कंसेप्ट से। अब बाकी के तीन कैसे होंगे आइए आपको बताता हूं। सबसे पहले जो आइडेंटिटी आपको याद करने को कहा था वो लिख दीजिए यहां पर, देखिए मैंने लिख दिया मैंने। अब क्या करोगे दोस्तों, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि पहले आपने क्या किया था, साइन स्क्वायर थीटा लिखा था। अब क्या करोगे दोस्तों, कॉस स्क्वायर थीटा लिखो, सबके नीचे लिखोगे। तो यहां पर सबके नीचे लिख दूंगा मैं कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन यहां पर कॉस स्क्वायर थीटा, और इसके नीचे भी कॉस स्क्वायर थीटा लिख दिया मैंने। अब देखिए sine square theta upon cos square theta क्या होता है दोस्तों, टेन स्क्वायर थीटा होता है। तो यहां पर लिखूंगा मैं tan square theta plus cos और ये कॉस, मतलब cos square theta cos square theta cancel हो गया, तो यहां पर वन बचा, और यहां पर one upon cosec square theta, तो क्या होगा दोस्तों, फॉर्मूला होगा सेक स्क्वायर थीटा होगा। तो यहां पर लिखता हूं मैं सेक स्क्वायर थीटा लिख दिया। अब इसी चीज को मैं दोस्तों यहां पर लिख लेता हूं मैं कि tan square theta plus one equal to sec square theta, ठीक है। अब यहां पर तो टेन जो है यहां पर रह गया, वन को उस तरफ भेज दिया, तो यहां पर क्या होगा, sec square theta minus one हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों टेन पिछले बार था, अब देखिए वन रह जाएगा यहां पर, टेन को उस तरफ भेज देंगे हम लोग, तो यहां पर sec square theta minus tan square theta. देखिए अब देखिए आपके स्क्रीन के सामने टोटल नाइन आइडेंटिटी इजीली आपके सामने आ गया, कैसे किया हर एक चीज आप समझ गए हो। तो ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों प्लीज कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके एक अच्छा सा कमेंट करिए, जिससे दोस्तों मैं मोटिवेट होकर ऐसे वीडियो आपके लिए बना सकूं। तो फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye dear student.